टॉपर बच्चे, पता है ये वो बच्चे होते हैं जिनका सिलेबस ना एग्ज़ाम के सौ दिन पहले पूरा हो जाता है। ये जिस क्लास में पढ़ रहे हैं उसका तो होता ही होता है, आगे की दो क्लास का सिलेबस भी इनका कंप्लीट रहता है। कभी एग्ज़ाम के एक दिन पहले इनके घर चले जाओ, ये तुम्हें पढ़ते हुए नहीं मिलेंगे, ये टीवी देख रहे होंगे। न जाने कौन सी अजीब सी पिक्चर चल रही होगी इनकी टीवी पे। और अगर तुम इनसे पूछते हो,
ए, भाई एग्ज़ाम है कल तू पढ़ाई नहीं कर रहा? भाई यार देख मैं ना मूड फ्रेश कर रहा हूँ एग्ज़ाम को ना फ्रेश माइंड से लिखूँगा।
ऐसा हम कर देना घर पर कभी।
ए, मम्मी मैं टीवी देख रहा हूँ कल फ्रेश माइंड से पेपर लिखूँगा। हाँ ठीक है। एक सेकंड क्या बोला तूने अभी? जय श्री राम अहम विद्यालय गच्छामि। सविनय निवेदन है कि आ, माते आपने कुछ कहा क्या? नहीं वो क्या है ना मैं विद्या में पूरा खो चुका था।
जिनका कोई फ्यूचर ना हो वो वाले बच्चे।
भाई ये वाला आंसर देख ये तू क्या कर रहा है? देख भाई स्कूल में ना कुछ नहीं रखा। बिल गेट्स मार्क जुकरबर्गर पता भी है कौन है? ये सब स्कूल से निकल गए थे लेकिन उनने तो उनका कुछ कर लिया था। तू क्या करेगा? है ये देख मेरा आविष्कार। मैंने अपने घर की एकमात्र टीवी खोल दी अब इसको मैं पहनूँगा। <laughs> अब टीवी का बटन चालू करते ही मैं भी टीवी में आऊँगा। ये? ये क्या हो रहा है? धुआँ निकल रहा है, पानी। अरे बाप रे, विप्पू, तू ज़िंदा है ना? विप्पू की मम्मी।
पैनिक करने वाले बच्चे।
तो ये हाँ तो भैया तुम्हारे एग्ज़ाम्स ना बीस तारीख से हो रहे हैं, किसी को कुछ पूछना है?
ए, ये क्या बोल रहे हो? बीस तारीख से एग्ज़ाम से मैंने तो कुछ पढ़ा ही नहीं है। सर आपको पता है मैंने कुछ नहीं पढ़ा है, अब मेरा क्या होगा?
<laughs> अरे भाई तू इतना क्यों टेंशन ले रहा है? एग्ज़ाम्स ही तो है।
सुन रवि, तू नहीं जानता मेरे माँ बाप को, अगर मैं एग्ज़ाम्स में फेल हुआ तो वो मुझे हॉस्टल भेज देंगे और हॉस्टल में खाने में कीड़े देते हैं।
ए सुनो, इसके आँसू ना तुम साफ़ करोगे। अरे सर लेकिन
प्लानिंग करने वाले बच्चे।
हम्म तो मुझे पढ़ने हैं आठ चैप्टर, मेरा पेपर है कल और अभी बज रहे हैं सुबह के नौ, तो मैं बारह बजे तक तीन चैप्टर पढ़ लूँगा और उसके बाद एक घंटा चौकूस खाऊँगा, फिर एक बजे से चार बजे तक मैं
21 घंटे बीत जाने के बाद।
तो ऐसे करके मेरे पूरे आठ चैप्टर कंप्लीट हो जाएँगे। विक्की चलो स्कूल, आज पेपर है ना तुम्हारा। हैं? क्या?
एग्ज़ाम की एक रात पहले पढ़ने वाले बच्चे, ये बच्चे जो एग्ज़ाम में पहले टाइम मिलता है ना उसमें कुछ नहीं पढ़ेंगे, रात में दस बजे बैठेंगे ये लोग पढ़ने, अपने से दो गुना ज़्यादा मोटी बुक लेके।
आज तो सब कुछ निपटा दूँगा मैं। हाँ, पुराने जमाने के बंदर केला नहीं गन्ना खाते थे। हम्म, पुराने जमाने के बंदर कैसे दिखते होंगे? उनकी मूंछ भी होती होगी। रुको देखता हूँ।
कुछ घंटे बीत जाने के बाद।
बंदर तो सही होते हैं गुरु, कैसा नाच रहा था वो। हे, सुबह हो गई।
ये बच्चे एग्ज़ाम में भी वही लिख के आते हैं जो इनने रात में पढ़ा है।
भारत में से अंग्रेज़ों को किसने भगाया? बंदरों ने गन्ना खा के। लेकिन ये तो पाँच नंबर का क्वेश्चन है, बड़ा लिखता हूँ। तो आज से कई साल पहले अंग्रेज़ों और बंदरों में लड़ाई होती थी गन्ने के लिए। वाह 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 वाह। लेकिन एक दिन अंग्रेज़ों ने बंदरों के गन्ने खा लिए। वाह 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 वाह। बंदरों को यह चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आई, इसलिए उन्होंने शांति और अमन के लिए अंग्रेज़ों को भारत से भगा दिया। <laughs> कुछ भी कहो गुरु, इस आंसर पे तो पूरे नंबर मिलेंगे।
टीचर के घर से पेपर चोरी करने वाले बच्चे। इस बार का पेपर संजू सर ने बहुत कठिन बनाया है। हम लोग को उनके घर जाके पेपर चुराना पड़ेगा और तुम लोग अपने मास्क पहन के आना, किसी को पता नहीं चलना चाहिए हम लोग निंजास है।
ए,
ये तुम तुम हमारी बातें कब से सुन रहे थे? अबे तेरे को पता तो नहीं चला ना हम लोग निंजास है। तो आज रात में एक बजे सर के घर आ जाना। सारी चीज़ें आ गई है। और ये बंटी, तुम ये बेसबॉल बैट लेके क्यों आए हो? किसी को मारना नहीं है यहाँ पे। अरे लेकिन सर ने हमको कभी पकड़ लिया तो मैं उसके सर पे मार दूँगा ये। नहीं बंटी, हम किसी को मार नहीं रहे। मैं नीचे जा रहा हूँ और कोई गड़बड़ मत करना। मुझे धीरे धीरे नीचे उतारो।
आने दो आने दो, आराम से आराम से। <laughs> ए, ऊपर लो ऊपर लो मुझे। <laughs> अरे सर वो है ना। <laughs>
चीटिंग करने में उस्ताद बच्चे।
इस साल मुझे पास होने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि मेरे पास है चीट्स। मुझे बस इन चीट्स को छुपाना है। <laughs> थोड़ी सी इधर, थोड़ी सी उधर, थोड़ी सी मुँह में, थोड़ी सी कोट में, अब मुझे कोई भी नहीं पकड़ सकता। देखो बेटा, इधर कोई भी चीटिंग कर मत लेना, ठीक है? हम्म, क्या बात है मोटे लाला, तुम कुछ गड़बड़ी तो नहीं कर रहे हो?
बताओ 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 मोटे लाला।
<laughs> मज़ाक कर रहा हूँ यार।
टीचर्स को पैसे का लालच देने वाले बच्चे।
सर सर वो तो तुम लोग मेरे घर पे पेपर लेने आए थे, है ना?
सर लेने नहीं आए थे। अगर आप चाहो तो हम आपको पैसे दे सकते हैं बहुत सारे।
अच्छा, कितने होते हैं ये बहुत सारे पैसे? बंटी, बंटी वो सूटकेस ला।
हाँ, बंटी, ये इतनी देर से मेरे पीछे बेसबॉल बैट लेके खड़ा हुआ था।
आ, वो हाँ।
तो इसने मुझे मारा क्यों नहीं? कोई बात नहीं, तुम चाहते हो तो मैं अभी मार देता हूँ। नहीं बंटी, तुम उन्हें बस पैसे बताओ।
ठीक है, ये देखो। <laughs> ये तो काफी ज्यादा पैसे है, लगता है तुम्हारा काम हो जाएगा।
ए, तुम भी थे ऊपर।
देखो, ये जो नुकसान हुआ है इसके पैसे मैं अलग से लूँगा भैया।
ग्रुप स्टडीज़ वाले बच्चे, अब ग्रुप स्टडीज़ में ना एक बच्चा ऐसा होता ही है जो पूरे ग्रुप को डिस्टर्ब करता है।
भाई इस बार का पेपर कठिन हो सकता है, मेरी तो फट रही है।
हाँ यार, टेंशन तो मुझे भी हो रहा है।
तुम लोग को टेंशन हो रहा है तो एक जोक सुन लो। नहीं, हमें नहीं सुनना कोई जोक। एक बार एक चिपकली ने गाना गाया तो जो बाकी की दो चिपकली थी वो छत से नीचे गिर गई। बताओ क्यों? मुझे नहीं जानना। क्योंकि बाकी दो चिपकली ताली बजा रही थी। क्या बकवास था ये? मिन्नू, हमको अब ऐसे जोक्स पे हँसी नहीं आएगी, हम बड़े हो चुके हैं, अब हमको इंटेलिजेंट कॉमेडी चाहिए।